स्कूल जाने के बारे में अपनी भावनाओं को मौखिक रूप से व्यक्त करना बच्चे अब एक साल के बाद स्कूल में वापिस जा रहे हैं इस गतिविधी के माध्यम से हम स्कूल जाने के बारे में उनकी भावनाओं को समझने की कोशिश करेंगे बच्चे अपनी भावनाओं को दूसरों के सामने व्यक्त करना सीखेंगे आईए बच्चे से स्कूल जाने का मौखिक विवरन्ट सुनते हैं बहुत दिनों के बार मुझे स्कूल जाकर अच्चा लगा मैं अपूँ टीचर से मिली, फ्रेंड से मिली, डिसेस में टिफिन खाया, बहुत खेला, मज़ा आया और अब वीडियो में बच्चे की तरह अपने बच्चे को भी स्कूल वापिस जाने के बारे में अपनी भावनाओं को व्यक्त करने के लिए प्रोच साहित कीजिए बच्चों की सोचने की छमता को बढ़ाने के लिए आप उनसे कुछ सरल प्रश्न भी पूछ सकते हैं जैसे की वे स्कूल के बारे में क्या पसंद करते हैं, उन्हें दोस्तों से मिलकर कैसा लगा, उन्होंने स्कूल में क्या किया और हाँ कारे को पूरा करने के बाद बच्चों के कारे के तस्वीर या वीडियो ग्रूप पर भेजें